पंजाब के एक छोटे से गांव में एक लकड़हारा रहता था। वो रोज़ सुबह सवेरे जंगलों में लकड़ियाँ काटने निकल जाता और रात को देर से मेहनत मजदूरी करके घर लौटता। एक रात लकड़हारा जंगल से लकड़ियाँ काट के घर वापस आ रहा था कि उसकी नज़र दरख्तों के बीच एक चमकती हुई चीज़ पे पड़ी। रात के अंधेरे में कुछ ठीक से नज़र नहीं आ रहा था। उसने पास जाके देखा तो वो एक लड़की की लाश थी। उस लड़की ने बहुत खूबसूरत सोने की पाजेबें पहनी हुई थी जो रात के अंधेरे में भी बेइंतहा चमक रही थी। पहले तो लकड़हारे ने सोचा कि वो आसपास के गांव से किसी को मदद के लिए बुलाए, पर फिर उसके दिल में पाजेबों की चमक देख के लालच आ गई। उसने सोचा क्यों ना ये पाजेबें वो लड़की के पाँव से उतार ले, इनको शहर में बेच के उसे अच्छे पैसे मिल जाएंगे। लकड़हारे ने लड़की के पाँव से पाजेबें उतारने की बहुत कोशिश की, पर लड़की का पूरा जिस्म इतनी बुरी तरह से सूजा हुआ था कि उसकी लाख कोशिशों के बावजूद भी वो लड़की के पैरों से पाजेबें उतार नहीं पाया। लकड़हारा काफ़ी देर तक यूं ही कोशिश करता रहा, पर फिर उसके दिल में आया कि क्यों ना वो अपनी कुल्हाड़ी से लड़की के पैर काट के पाजेबें उतार ले। आसपास कोई है भी नहीं जो उसे ये काम करते हुए देखेगा। फिर उसने अपनी कुल्हाड़ी निकाली और लड़की के पैर उस कुल्हाड़ी से काट दिए और पाजेबें उतार के जंगल के बीच से अपने घर की तरफ भागने लगा। उस रात बहुत तेज़ तूफान आया हुआ था। लकड़हारा अपने घर में सो रहा था कि अचानक उसके दरवाजे पे किसी ने दस्तक दी। लकड़हारे ने सोचा कि इतनी रात गए इस तूफान में कौन हो सकता है। उसने दरवाज़ा खोला तो देखा कि एक बहुत खूबसूरत लड़की सामने खड़ी थी।
लकड़हारे ने उससे पूछा कि इतनी रात को वो अकेली यहाँ क्या कर रही है? तो लड़की ने बताया कि वो करीब के गांव से है और इस तूफ़ान में वो इस वक्त अपने घर नहीं जा पा रही। रात गुजारने के लिए उसे जगह चाहिए। लकड़हारे ने इतनी खूबसूरत अकेली लड़की देख के खुशी खुशी उसे अपने घर में रात गुजारने की इजाज़त दे दी। लड़की ने पूछा कि क्या उसे एक गिलास पानी मिल सकता है? लकड़हारे ने कहा, जी बिल्कुल, क्यों नहीं, आप अंदर कमरे में बैठें, मैं आपके लिए पानी लेके आता हूँ। जब लकड़हारा पानी लेके वापस आया तो उसने देखा कि उसके कमरे के फर्श पे खून के निशान थे। ये देख के लकड़हारे को थोड़ा डर लगा। उसने लड़की से पूछा कि ये खून के निशान कहाँ से आए? मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मेरे पाँव कहाँ हैं? मेरे पाँव कहाँ हैं?
मेरे पाँव कहाँ हैं? मेरे पाँव कहाँ हैं?
Hi guys, I hope ये एनिमेशन आपको पसंद आई होगी। Please share this video with your friends and family ताकि मुझे पता चले कि आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं। और प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। I have made a Facebook page जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अपने फेसबुक पेज पे मैं अपकमिंग वीडियोस की डिटेल्स और अपडेट्स पोस्ट किया करूँगी। So don't forget to like my Facebook page और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी। मिलती हूँ आपसे अगली स्टोरी के साथ।